एक तरफ पुराने सारे ही मित्र इकट्ठे हुए हैं वर्षों के बाद, सारे ही अपने अपने क्षेत्र में सफलता अर्जित कर चुके। ये मौका न जाने पुनः कब मिलेगा, व्यक्ति ये भी सोच रहा है, परंतु उसके सामने एक महत्वपूर्ण कार्य भी है जो उसकी आजीविका से, जो उसके समर्पण भाव से जुड़ा हुआ है, जो उसके नाम से जुड़ा हुआ है। अब फैसला उसे करना है कि वो कहाँ रुके और कहाँ चले। ऐसी अवस्थाएं सिंह राशि के जातकों के लिए जुलाई 2023 के साथ में उजागर हो रही है और हम उसी क्रम में मासिक राशिफल का पूरा ही चर्चा वृत्तांत लेकर आपके लिए उपस्थित हैं। ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके साथ प्रत्येक क्षेत्रवार जुड़ी हुई चर्चाएं। 20, 21 एवं 22 जुलाई 2023 के साथ चंद्रमा का प्रभाव सिंह राशि स्थान में रहने वाला होगा और वहीं सिंह राशि के जातकों के लिए मंगल स्वयं योग कारक होते हैं और प्रथम भावस्थ क्रम में ही मौजूद हैं पूरे ही महीने। शुक्र की स्थितियां भी 6 जुलाई के बाद से यहाँ प्रथम भावस्थ आधार के साथ में ही चलायमान रहेंगी। तो वहीं केतु पराक्रम राहु नवम भावस्थ क्रम में, गुरु राहु का चांडाल दोष बना हुआ, परंतु देव गुरु बृहस्पति का जो दृष्टि संबंध का आधार है वो एक तरह से प्रथम भाव, पराक्रम भाव एवं पंचम भावस्थ क्रम के साथ में बना हुआ है, ये स्पष्टता निर्मित। तो वहीं सप्तमेश होकर शनिदेव सप्तम भाव में ही चलायमान है, शशि योग निर्मित है। बुधादित्य योग यहाँ कुछ दिनों के लिए द्वादश भाव में बनेगा। तो वहीं सूर्यदेव की स्थितियां शुरुआती तौर पर लाभ भाव में रहेंगी, यानी मिथुन राशि स्थान में 16 जुलाई तक रहेगी। उसके बाद सूर्यदेव द्वादश भावस्थ क्रम में प्रवेश कर जाएंगे। जो प्रथम पंक्ति हमने इस कार्यक्रम की शुरुआत में कही थी उसको पुनः दोहरा रहे हैं। आपके लिए इंटेंसिटी ऑफ वर्क भी है जो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, तो वहीं पर भ्रम एवं भटकाव के घेरे भी लगातार हैं। कुछ ऐसे फैसिनेशंस हैं जो उलझा सकती है, एक जगह रोक सकती है, परंतु उससे पार पाकर आपके लिए सुनहरा वर्तमान भी है जो व्यक्तित्व की उजास के साथ में आपके कर्म को नया नाम देने वाला हो सकता है। जो महानुभाव आईटी फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, जो महानुभाव डिसिप्लिन संबंधी जॉब में है, वर्दीधारी नौकरी के साथ में जीवन चलायमान होता है, वहां पर आपके लिए ये जो युति प्रदर्शित है अपने आप में अद्भुत है। अगर आप आईटी फील्ड के साथ में हैं, नौकरी पेशा जीवन से हटकर फ्रीलांसिंग जैसी अप्रोच को देखना चाहते हैं, आप आईटी फील्ड में कुछ समय के लिए ओवरसीज की अप्रोच को देखना चाहते हैं, आप ऐसे क्षेत्र विशेष में पुनः अपनी निष्ठा को, अपने कर्म को, अपने अनुभव को जागृति देने के लिए, खुद को तराशने के लिए पुनः शिक्षा की ओर जाना चाहते हैं, यकीन मानिए सिंह राशि के जातकों के लिए ये योगा योग पूर्ण स्थिति अपने आप में ताकत निर्मित करती है, परंतु भ्रम के घेरे निरंतर मौजूद हैं।
उनसे हटकर हम कैसे बढ़ रहे हैं, ये सोचने की दरकार बारंबार है। आप किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, ये नहीं सोचें कि हम इंटरव्यूअर का इंटरव्यू लेने की तरफ जा रहे हैं। हम शांत चित्त भाव से जो पूछा जा रहा है उसका जवाब देने वाले हों। कई बार ऐसी घटनाओं को उतनी ही रोचकता से सुनना पड़ता है जिसको दस बार सुन चुके हों। इसका अर्थ ये नहीं है कि हम वहां शुरुआत में ही कहने वाले हों कि ये तो मालूम है आप क्या बता रहे हो। उस व्यक्ति के जो सुनाने की फॉर्मेशन है उसके साथ में कुछ न कुछ नया देखा जा सकता है। ये बात अपनी माइंडसेट के साथ में आप लेकर चलिएगा। प्रथम भाव की स्थितियां ये बता रही है कि जहां आपने खुद को रोका नहीं, जहां आपने खुद को ओवर कॉन्फिडेंट किया नहीं, वहीं से आपके लिए एक अलग ताजगी सामने निकल कर आने वाली होगी। और ये गौर करने की जरूरत है कि जब सूर्यदेव यानी प्रथम भाव के अधिपति 16 जुलाई 2023 तक जब मिथुन राशि स्थान में रहेंगे, आपके प्रत्येक स्तर के निर्णय के साथ में आत्मविश्वास की प्रखर स्थितियां मौजूद है और सफलता के अप्रतिम प्रतिमान भी यहां सम्मुख रहने वाले होंगे। ये गौर करने की जरूरत है कि आप व्यापारिक जीवन में किसी भी बड़े बदलाव की ओर जाना चाहते हैं, प्रथम, सप्तम, एकादश को देखते हुए कहा जा सकता है कि अद्भुत स्थितियां आपके लिए यहां संचालित हो रही हैं। व्यक्तित्व में जो गहराई बनी हुई थी, जो आत्मिक आधार की प्रबलता थी, उसमें थोड़ी सी कमी आ सकती है, क्योंकि मंगल शुक्र फैसिनेशंस के अप्रोच को ड्राइव करते हैं। आप डिसिप्लिन तो हैं, परंतु डिसिप्लिन को बारंबार दूसरे लोगों पर हावी करने का प्रयत्न करना, हम ऐसे हैं आप भी ऐसे बनिए, ये कहना कहीं ना कहीं स्वरूप को विकृत करने वाला आधार हो जाता है, उससे आप संभलिएगा। द्वितीय भाव की चर्चा करते हैं तो यहाँ पर पूरे ही महीने के क्रम में लगभग लगभग सत्रह अठारह दिनों में, यानी कि छः सात जुलाई से चौबीस जुलाई तक खर्चों की अधिकता आपको परेशान कर सकती है। वहीं किसी को भी कन्विंस करने के लिए शब्दों का खर्च बहुत अधिक करना होगा। मार्केटिंग और पब्लिक रिलेशन संबंधी कामकाज में एक बार किसी डील को क्रैक करने की अप्रोच के साथ में खुद को लेकर चलना और यही कंक्लूजन रखना गफलत भरा सिरा है, उससे मुक्त होकर चलने का प्रयत्न करें। द्वितीय भावस्थ क्रम में यह भी याद रखें कि पारिवारिक जनों के साथ में छोटी छोटी बाधाएं जो लंबे समय से सता रही थी, उससे मुक्त होकर आगे बढ़ने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए रहने वाली होगी। ये भी स्पष्टता आप क्रमबद्ध सिरे में अपने लिए लेकर चलिएगा। और वहीं पर ये भी आप गौर करने वाले हों कि यहाँ पर जो सेकंड हाउस की लॉर्डशिप ट्वेल्थ हाउस के साथ में बनी हुई है, ये बताती है कि पारिवारिक जनों के साथ किसी भी कामकाज की शुरुआत में अभी जल्दबाजी करने से आपको बचना चाहिए। निवेश के स्तर पर जहां पर भी आपकी कैलकुलेशन साथ में नहीं हो, तीव्रता से आगे बढ़ने से आप बचिएगा, ये एक निवेदन। तो वहीं चर्चा पराक्रम भाव की, पराक्रम भाव में केतु की स्थितियां मौजूद है। इसी वजह से ये स्पष्टता रखने का प्रयत्न करें कि यहाँ आपके लिए जो पुरुषार्थ की स्थितियां हैं, पराक्रम की स्थितियां, उसमें वृद्धि है। लंबे समय से कामकाज में मान सम्मान नहीं मिल पा रहा था, अब वो तीव्रता से सामने निकल कर आ सकता है। आप किसी भी चेंज की ओर जाना चाह रहे थे तो वो चेंज भी अब यहाँ आकस्मिक तौर पर सामने है, उसकी स्वीकारोक्ति आप कैसे रख पाते हैं देखिएगा। और वैसे भी एक अद्भुत समागम है, जो पराक्रम के अधिपति है वो प्रथम भावस्थ क्रम के साथ में रहने वाले होंगे। शुक्र की ये स्थिति व्यक्ति को ह्यूमन रिसोर्सेस के साथ में, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के साथ में एक नया नाम देने वाली हो जाती है। वहां निर्णय या निर्णय की जरूरत नहीं है, व्यक्तिगत पुरुषार्थ को अपने साथ में रखकर आप गतिमान होने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। और ये स्पष्टता भी जरूर रखें कि यहाँ भाइयों एवं मित्रों के साथ में कामकाज में जो कई बार मोह जुड़े होते हैं और प्रोफेशनल अप्रोच हटती चले जाती है, वो नुकसानदेह सिद्ध होती है। आप प्रोफेशनल अप्रोच को अपनाकर चलें, उसमें ही दोनों की भलाई है। ये मूल मंत्र अपने भीतर तक आत्मसात जरूर करें। और वहीं हम चर्चा करते हैं चतुर्थ भाव की, मंगल की दृष्टि अपने ही भावस्थ क्रम के साथ में, शनिदेव की दृष्टि भी यहाँ मंगल राशि स्थान पर। आप रियल एस्टेट संबंधी कामकाज में हैं, एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज में हैं, आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन को रिलेट करते हुए अप्रोच के साथ में नएपन के साथ में जुड़े हुए हैं, यहाँ पर आपकी तीव्रता देखते ही बनती है। और ऐसे क्षेत्र विशेष में इन इकतीस दिनों में जितने कर्म की आहूत देकर चलते हैं, हटाते हैं हम रविवार के अवकाश को, हटाते हैं हम शनिवार के संध्या अंतराल को, हम निरंतर यहाँ कर्म के उजाले को देखते हुए चलते हैं। तो ये इकतीस दिन आपके लिए एक नया सवेरा लेकर आ रहे हैं, जहां से आप खुद को फाइनेंशियल गेन, जहां से आप खुद को कामकाज में स्टेबिलिटी के एक बेस के साथ में लेकर चलने वाले हो सकते हैं। माता के स्वास्थ्य को लेकर तीक्ष्णता से कुछ दिक्कतों का सामने आना, दुविधाओं का सामने आना, चिंताओं का निकल कर आना, पुनः सुधार के संकेत मिल जाना, ये पूरा ही क्रमबद्ध सिरा यहाँ आपके समक्ष चलता हुआ नजर आता है। तो वहीं एक प्रमुख निवेदन ये भी करना चाहेंगे कि आपकी वर्किंग एक्सपर्टीज़ के साथ में आप चलिएगा, लॉयल्टी वाली अप्रोच के साथ में आप चलिएगा, उसी में आपके लिए बेनिफिट रहेगा। हालांकि ये बात ज़रूर है कि यहाँ कमीशन संबंधी कामकाज बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स देते चले जाएंगे। कोई भी कार्य थ्रेशोल्ड पर पहुंचा है, भले ही इस महीने थ्रेशोल्ड पर ही रहे, परंतु वहाँ हम अपनी खटखटाहट ज़रूर देने वाले हों। एजेंसी लाइन संबंधी कामकाज ठीक ठाक है, तो वहीं किसी कार्य को छोड़कर नए कार्य की ओर बढ़ना है तो जिसे छोड़ रहे हैं वहाँ पर भी पूर्णता का विराम बहुत अच्छे से लगने वाला ज़रूर रहे। वहीं पंचम भाव की चर्चा करें, ये एक अद्भुत अवस्था है। आप देखिएगा कि पंचम के अधिपति नवम भाव में गुरु राहु का चांडाल दोष है। विद्यार्थी वर्ग के लिए इससे सुनहरा आधार नहीं हो सकता अभी के वर्तमान समय में। इसी वजह से आपके शिक्षा संबंधी स्थितियों में उजाले बहुत अच्छे से हैं। आप किसी भी तरीके की प्रशासनिक सेवा की तैयारी कर रहे हैं, आप यहाँ लिटरेचर संबंधी अप्रोच के साथ में आगे बढ़ने का प्रयत्न कर रहे हैं, आप यहाँ लंबे समय बाद पुनः शिक्षा में खुद को जागृत कर रहे हैं, नौकरी कर रहे थे, व्यापार कर रहे हैं और अब चाह रहे हैं कि पुनः शिक्षा की ओर जाएं। बृहस्पति की ऐसी स्थितियां आपके भीतर की ऊर्जा का निहितार्थ क्रम है और वहीं पर जो भी महानुभाव स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए अप्रोच के साथ में खुद को नए सिरे से डेवलप करना चाह रहे हैं, शनिदेव, देवगुरु बृहस्पति, शुक्र की स्थितियों को इस महीने देखते हुए आप वहां खुद को पुनः आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। जीवन नित नई प्रक्रियाओं के साथ में आपको वहां उजाले देता हुआ प्रतीत होता है, जहां से रुकने एवं घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये याद रखिएगा कि यहाँ आपकी उद्देश्य परक स्थितियाँ पुनः आपसे प्रयास मांगने वाली होगी, यानी कि जो लक्ष्य आपने स्वयं के लिए निर्धारित किए थे वहां पूरी ही ऊर्जावान क्रम को लेकर चलने का प्रयत्न आप कीजिएगा। किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं तो उसकी फैसिनेशन इतनी हावी नहीं होने पाए कि हम अपने कामकाज को पुनः पीछे छोड़ने वाले हो जाएं। जो रफ्तार आपने पकड़ी है उसको लगातार बनाकर रखने का प्रयत्न आप ज़रूर कीजिएगा। ये पंचम भाव की गतिविधियाँ स्पष्ट तौर पर नज़र आती है। वहीं षष्ठ भाव की चर्चा करते हैं तो षष्ठेश होकर जो शनिदेव हैं वो सप्तम भावस्थ क्रम के साथ में मौजूद हैं। इसी वजह से ये गौर करें कि जो गृहस्थ पक्ष का स्वास्थ्य है वो दुविधाएं दे सकता है। आपको भी घुटनों से संबंधित तकलीफ और कहीं ना कहीं कफ प्रधान रोगों से सावधानी बरतने की ज़रूरत रहेगी। जो आर्थिक पक्ष के साथ में निर्णय लेने हैं, यानी कि किसी एक्सपांशन की तरफ जाना है, किसी और मेजर डिसीजन की तरफ खुद को क्लिक करवाने की तरफ लेकर जाना है, तो वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा आप धीमापन बरत कर चलिएगा। शत्रु पक्ष हावी नहीं है, ये महत्वपूर्ण बात है। इसी वजह से कामकाज के साथ में जो नकारात्मकता है वो दूर होती चली जाएगी, क्योंकि सूर्य एवं बुध की भी दृष्टि लंबे समय तक षष्ठ भाव पर रहेगी। ये भी शत्रु पक्ष को एक तरह से साइडलाइन करने की मेजर अप्रोच हो जाती है। तो वहीं सप्तम भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो सप्तमेश होकर शनिदेव सप्तम भाव में है, इसी वजह से शश योग निर्मित हो रहा है। नए कामकाज की शुरुआत आपके लिए अंकित तौर पर बेहतर कही जाएगी। ये याद रखिएगा कि आपको स्थायित्व की नींव लगाने के साथ में यहाँ पर जीवन एक नया उजाला देता चला जा रहा है। बिजनेस पार्टनरशिप में धीमापन बरत कर चलिएगा। वहीं माइनिंग संबंधी कामकाज हो गया और कोई भी ऐसा कार्य जो कि यहाँ लंबे समय की स्थितियों के साथ में चलायमान होकर आपको बेनिफिट भी उसी रफ्तार में दे सकता है, ऐसे क्षेत्र विशेष में अब रुकावट की जरूरत बिल्कुल भी हम नहीं देखते हैं। गृहस्थ पक्ष के साथ में भी अब संवाद कौशल बहुत अच्छे से स्थापित है। शनिदेव चेष्टा बल के साथ में है, इसी वजह से छोटी छोटी गफलतों को दूर हटाकर आगे बढ़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। तो वहीं चर्चा अब अष्टम भाव की, तो जो अष्टम भाव के अधिपति देवगुरु बृहस्पति हैं वो नवम भावस्थ क्रम के साथ में रहने वाले होंगे। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है कि आपके लिए यहाँ पर रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट है। आप डेटा साइंसेस के साथ में जुड़े हुए हैं, एनालिटिकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, पुनः आपको लगता है कि कुछ शिक्षा की गुंजाइश के साथ में चलना है, उस और आप गतिमान होने वाले हो सकते हैं। और ये भी गौर कीजिएगा कि विदेश संबंधी कार्यों में ठीक ठाक अवस्थाएं आपके लिए बनी हुई है, जो लगातार आपको गतिमान करती चली जा रही है। अपने हुनर के साथ में जीवन को क्रमबद्ध सिरे के साथ में संप्रेषित करते हुए आप आगे बढ़ने का प्रयत्न कीजिएगा। अष्टमेश का नवम भाव में होना ये भी दर्शाता है कि जो हिडन प्रॉब्लम्स लंबे समय से थी अब वो सामने आई, उसके रिफ्लेक्शन के साथ में एक बार दुविधा हुई परंतु आप सॉल्यूशन लेकर आते चले गए। ले ऑफ जैसी चिंताएं या स्थान परिवर्तन जैसी चिंताएं इस महीने निर्मूल सिद्ध होती हुई प्रतीत हो रही है। नवम भाव भाग्य का सहयोग आपके साथ में बना हुआ है। नवमेश होकर मंगल प्रथम भाव में है, इसी वजह से आपके लिए यहाँ पर बड़े डिसीजंस के साथ में पॉजिटिविटी इवॉल्व होती चली जा रही है। जो आप वर्षों की प्रक्रिया के साथ चल रहे थे किसी जॉब में, किसी बिजनेस में, अब चेंजेस मैंडेट हो गए हैं, तो रुकने की ज़रूरत नहीं है। सीधा स्पष्ट निर्णय लेकर आगे बढ़ना आपके लिए प्रभावी कहा जाएगा। आध्यात्मिक तीव्रता पर भौतिकता के भटकाव हावी रह सकते हैं, इसी वजह से बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक पोजीशंस के साथ में एक्सपेंसेस निकल कर सामने नहीं आने वाले हों, ये गौर कीजिएगा। हायर एजुकेशन के साथ में आपके फ्रेम पॉजिटिविटी के साथ में आपको आगे इवॉल्व करते चले जा रहे हैं। टेंथ हाउस के लिए हम बात करते हैं तो दशम भाव के अधिपति प्रथम भाव में रहेंगे, इसी वजह से प्रेजेंटेशन संबंधी कामकाज में महीना आपके लिए शानदार है। पिता के साथ किसी भी कामकाज में आप हैं तो यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्शंस एस्टेब्लिश हो सकते हैं, उसे इस पूरे ही महीने संभलने का प्रयत्न कीजिएगा। खान पान पर जितना नियंत्रण आप रखते हैं उतना ही ऊर्जावान होकर अपने कामकाज की ओर आप चल पाते हैं। इसी के साथ में नौकरी से व्यापार की ओर जाना है, ऐसे साहसिक निर्णय को अपने भीतर शुमार करके चलना है। ये समय प्रतिबद्धता का एक अलग आदर्श आपके लिए स्थापित करता चला जा रहा है और वहीं पर डिसिप्लिन्ड अप्रोच कंटिन्यूअस नोट पर आपके साथ में बनी हुई है। इसी वजह से इस पूरे ही महीने फ़ायदे के सिरे और अच्छे से शुभता को अंकित करते चले जाते हैं। लाभ भाव की चर्चा करें तो शुरुआती तौर पर सूर्यदेव लाभ भाव में रहेंगे, इस वजह से नैतिक बल के साथ में चलते हुए कार्यों का पूरा होना और वहां से आपके लाभ को आप अंकित होते हुए बहुत अच्छे से देख पाएंगे, क्योंकि प्रथम के अधिपति लाभ में रहेंगे और बुध की स्थितियां लाभेश होकर जो द्वादश भाव में है, लाभ का व्यय भी आपके लिए पॉजिटिव है, ये भी अलग रिफ्लेक्शन, परंतु संतान पक्ष को अभी कामकाज में जोड़ने से आप थोड़ा सा रुकिएगा। कमीशन संबंधी कामकाज में बेटरमेंट रहने वाले होंगे। द्वादश भाव की बात करते हैं तो अनिद्रा संबंधी रोग परेशान कर सकते हैं, परंतु जो भी कार्य यहाँ पर मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़े होते हैं, जो भी कामकाज इवेंट मैनेजमेंट के साथ जुड़े होते हैं, वहाँ एब्रप्ट एक्सपेंसेस को अपने साथ एस्टेब्लिश करने से आपको थोड़ा सा रुकना चाहिए। और वहीं पर कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में किसी भी तरीके की लापरवाही को अपने साथ आप शुमार करने से बचिएगा।
तो ये था Singh राशि के जातकों के लिए जुलाई 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।